यदि आप बत्तीस हज़ार पदों पर अध्यापक भर्ती के लिए फॉर्म भरना चाह रहे हैं जो 10 जनवरी से 9 फरवरी तक भरे जाएँगे तो यह वीडियो आपके लिए उपयोगी है। नमस्कारम, मैं संजय पाल श्योराण आपका स्वागत करता हूँ। सवाल जवाब के इस पहले वीडियो में हम आज बात करेंगे आपको कौन से प्रमाण पत्र तैयार कर लेने चाहिए अभी और आप फॉर्म भरें या नहीं भरें। ये है डिटेल एडवर्टीज़मेंट का पहला पेज। इसमें दिया हुआ है कि आपके रीट में कितने प्रतिशत अंक आए हैं तो आप फॉर्म भर सकते हैं। यदि आप अनारक्षित या सामान्य वर्ग से हैं और आपके 90 अंक आए हैं रीट में, फॉर्म भर सकते हैं। यदि आप E W, O B C, M B C, S C और एस टी से हैं और आपके 83 नंबर आए हैं रीट में, फॉर्म भर सकते हैं। यदि आप विधवा, परित्यक्ता या भूतपूर्व सैनिक कैटेगरी में आते हैं और 75 अंक रीट में हैं, फॉर्म भर सकते हैं। यदि आप निःशक्त जन हैं अर्थात दिव्यांग हैं और आपके यदि रीट में 60 अंक या उससे अधिक आए हैं, आप फॉर्म भर सकते हैं। और सहरिया आदिम जाति वर्ग केवल 12 जिले के रहने वाले हैं और आपके यदि रीट में चौवन अंक आए हैं, आप रीट का फॉर्म भर सकते हैं। अब आपका सवाल ये होगा कि सर फॉर्म भर सकते हैं और भरें, इसमें अंतर है। अब एक सुझाव मेरा ये है कि जब आप इस फॉर्म को भरेंगे तो आप पूरी प्रक्रिया को समझेंगे। चौंसठ हज़ार विद्यार्थियों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए प्रारंभिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर जो है वो आपको जो है कॉल करेगा। अब चौंसठ हज़ार विद्यार्थी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएँगे, अंतिम रूप से सिलेक्शन बत्तीस हज़ार का ही होगा, लेकिन बाकी विद्यार्थी जो भी हैं वो इस पूरी प्रक्रिया को देखेंगे, समझेंगे किस प्रकार से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगाने होते हैं। यदि आपके किसी डॉक्यूमेंट में कोई कमी है वो आपको अभी पता चल जाएगी जब आप इसका फॉर्म भरेंगे चौंसठ हज़ार में यदि आप आते हैं तो। तो मेरा यही सुझाव है कि आपको यह फॉर्म जो बीकानेर से निकला है 10 जनवरी से 9 फरवरी तक जो फॉर्म भरे जाएँगे वह फॉर्म भरना चाहिए। बाकी अंतिम निर्णय आपका है कि आप ये फॉर्म भरते हैं या फिर नहीं भरते हैं। दूसरा महत्वपूर्ण सवाल जो ये है कि सर फिलहाल कौन से प्रमाण पत्र या दस्तावेज हम तैयार करें।
हालाँकि 10 जनवरी को जब फॉर्म भरने शुरू होंगे तब वहाँ फॉर्म में कौन-कौन सी आपको जो डेटा है वो फिल करने हैं वो तो उसी दिन पता चलेंगे, लेकिन हम कुछ चीज़ों का अनुमान लगा सकते हैं कि कौन से डॉक्यूमेंट आपको अभी तैयार करने हैं। और ये आवेदन पत्र के साथ जो संलग्नों की सूची है ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए है, डीवी के लिए है। अभी आप 10 जनवरी से केवल फॉर्म भरेंगे, अभी आप डीवी नहीं करवा रहे हैं। 10 जनवरी से 9 फरवरी तक फॉर्म भरे जाएँगे, उसके बाद जो है निदेशालय चौंसठ हजार विद्यार्थियों की एक सूची जारी करेगा, उन्हें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है और ये जो संलग्न है उनके लिए सूची है। लेकिन जब आप विस्तृत विज्ञापन को पढ़ते हैं तो उसमें स्पष्ट दिया है कि आपकी जो भी मिनिमम पात्रताएँ हैं वो पात्रताएँ आप 9 फरवरी से पहले उससे संबंधित प्रमाण पत्र बनवा लेवें। बहुत महत्वपूर्ण है, इसको थोड़ा सा समझिए। मान लीजिए कि आप ओबीसी का लाभ लेना चाहते हैं तो ओबीसी का सर्टिफिकेट जो है वो 9 फरवरी 2022 से पहले का बना हुआ होना चाहिए। पहले का कितना पुराना, अब यहाँ भी इन्होंने कोई स्पष्ट उल्लेख नहीं किया, इन्होंने कहा वैध अवधि। तो ओबीसी का सर्टिफिकेट सामान्यतः 6 महीने 12 महीने का ही वैलिड होता है, उससे पुराना वैलिड नहीं होता, क्योंकि ओबीसी का जो सर्टिफिकेट बनता है उसमें आपका जो आय सर्टिफिकेट है वो भी लगता है। तो वो विद्यार्थी जिनके जो पेरेंट्स हैं वो जॉब में हैं तो उनको हर साल नया ओबीसी का सर्टिफिकेट बनाना होता है, क्योंकि हो सकता है क्या पता वो क्रीमी लेयर में चले गए हों। ठीक है, इसको हम समझते हैं। एक और महत्वपूर्ण आयाम जो आपको ये बताएगा कि आपके कौन से सर्टिफिकेट बनाने हैं वो है कि आपकी जो न्यूनतम पात्रता है उसको निर्धारित करने के लिए जो चीज़ें चाहिए। अब इसको देखते हैं। ये जो आवेदन की प्रति है और जो घोषणा पत्र है निर्धारित प्रारूप में जो इसके ठीक पहले वाले पेज पर दिया है, ये है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान डीवी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान आपको चाहिए। अब 10वीं, 12वीं, स्नातक, बीए, बीकॉम, बीएससी, एमए, एमकॉम, एमएससी, ये सब की चीज़ें। फिर उसके बाद आपने बीएसटीसी, बीएड जो भी किया है वो, फिर ये पंजीकरण का प्रमाण पत्र जो विशेष शिक्षा वाले हैं वो, और जब आपका डीवी होगी तब तक आपका रीट का प्रमाण पत्र भी आ जाएगा वो। मूल निवास प्रमाण पत्र, अब आप राजस्थान के मूल निवासी हैं, इसका प्रमाण पत्र जो है वो आपको 9 फरवरी से पहले बना हुआ होना चाहिए। पॉइंट दस। ग्यारहवां भी आपको 9 फरवरी से पहले बनाना है, जो ई डब्ल्यू एस के विद्यार्थी उनके लिए है ये। जाति प्रमाण पत्र भी 9 फरवरी से पहले का बना हुआ होना चाहिए, लेकिन एक शब्द आया वैध अवधि, लेकिन पूरे विज्ञापन को मैंने पढ़ा, विस्तृत विज्ञापन को, कहीं पर वैध अवधि की डेफिनेशन नहीं है कि वैध अवधि का मतलब 6 महीने है या 12 महीने। तो मेरा मानना ये है कि यदि आपने 1 अप्रैल 2021 के बाद यदि सर्टिफिकेट बनाया है तो वो शायद वैध अवधि में आएगा। बाकी तो हमें और स्पष्ट करना होगा।
बीकानेर निदेशालय से संपर्क करके कि वैध अवधि क्या है। कोशिश करूँगा मैं यदि कोई संपर्क हो पाता है तो। बाकी जो है एस सी, एस टी और सहरिया आदिम वाले, उन्हें जो है वह एक बार ही उनका बनता है। कोई विद्यार्थी के सर मेरा 20 साल पहले का बना हुआ है एससी का, एसटी का, क्या वो वैलिड है क्या? आप डिजिटल बनवाइए, डिजिटल सर्टिफिकेट आजकल आ गए हैं, आप उसमें डिजिटल बनवा लीजिए। अन्य पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग एमबीसी वाले जो हैं उन्हें तो वैध अवधि का ही बनाना होगा, इसका मतलब है लेटेस्ट बना हुआ होना चाहिए। अब पॉइंट नंबर तेरह, विधवाओं के बारे में चार बातें इस पॉइंट तेरह में कही गई हैं। विधवा की स्थिति में स्वयं का प्रमाण पत्र, शपथ पत्र, कि आप शपथ पत्र देंगी कि मैं विधवा हूँ। पति की मृत्यु का प्रमाण पत्र कि आपके पति की डेथ हो गई है। पति से लिंक दस्तावेज या साक्ष्य, जिस व्यक्ति का आप डेथ सर्टिफिकेट दे रही हैं वो आपके पति थे, इसका भी दस्तावेज या साक्ष्य आपको देना होगा। वो राशन कार्ड हो सकता है, वो आपका कोई वोटर आईडी हो सकता है, वो आपका विवाह पंजीयन हो सकता है, वह आपका अन्य कोई दस्तावेज हो सकता है, मान्य दस्तावेज। और चौथा आपको बताना होगा कि आपने पुनर्विवाह नहीं किया, इसका भी शपथ पत्र। यहाँ आप गौर करें, इसमें से आपके डेथ का सर्टिफिकेट वगैरह जो है वो 9 फरवरी से पहले का होना चाहिए, और जो शपथ पत्र वगैरह आप देंगे वो आप शपथ पत्र देंगे जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तब। अब बात आती है कि तलाकशुदा के संदर्भ में 9 फरवरी से पहले जिन्हें तलाक मिल चुका है, या तो न्यायालय की निर्णय है या फिर डिक्री है, तो वो उन्हें देना होगा। साथ में पुनर्विवाह नहीं किया इसका शपथ पत्र, ये शपथ पत्र उन्हीं को देना है जिनका सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन ये जो प्रमाण पत्र है ये आपके 9 फरवरी से पहले होना चाहिए। अब आप यहाँ थोड़े से कंफ्यूज हो सकते हैं कि सर शपथ पत्र अभी नहीं बनाना और ये प्रमाणित प्रति पहले की होनी चाहिए। हाँ, 9 फरवरी 2022 तक आप जो है तलाक ले चुके हैं, इसका प्रमाण देना होगा। इसके बाद यदि आप तलाक लेते हैं तो आप तलाकशुदा का लाभ नहीं ले पाएँगे, लेकिन शपथ पत्र आप उसके बाद दे सकते हैं जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो। शपथ पत्र का मतलब होता है पचास सौ रुपये के स्टाम्प पे आप लिखते हैं, जो भी भाषा लिखनी होती है फिर उसको नोटेरी अटेस्टेड करता है, वो कहलाता है शपथ पत्र। अब संतान संबंधी घोषणा, फिलहाल जब आप फॉर्म भरेंगे तो आप उसमें केवल यही लिखना है कि आपकी संतान 2002 से पहले कितनी थी, उसके बाद कितनी है, वर्तमान में कितनी है, ठीक है। और 9 फरवरी तक अनुमान लगा के, हो सकता है कोई विद्यार्थी ऐसा हो जिसके घर में नए सदस्य का आगमन होना हो, तो वो इस पर गौर करे कि पता चले आपने फॉर्म भर दिया 15 जनवरी को और जो है 30 जनवरी को आपके घर में हुआ, तो 9 फरवरी का अनुमान लगा के आप संतान संबंधी घोषणा पत्र करें। विवाह होने पर दहेज नहीं लिया, इसका शपथ पत्र ये फिलहाल नहीं देना है, डीवी के टाइम देना है। भूतपूर्व सैनिक वगैरह हैं उन्हें अपना ये जो घोषणा पत्र वगैरह ये वर्तमान में देना होगा, क्योंकि वो एक्स सर्विसमैन की कैटेगरी का लाभ अभी लेना चाहते हैं। उत्कृष्ट खिलाड़ियों के पास खेल प्रमाण पत्र होना ही चाहिए। दिव्यांग जो हैं उनके पास भी प्रमाण पत्र 9 फरवरी से पहले का होना चाहिए। पुलिस वेरिफिकेशन और मेडिकल सर्टिफिकेट ये आपको डीवी आपका हो जाएगा। डीवी होने के बाद अंतिम रूप से जब आप चयनित हो जाएँगे तब आपको ये देने हैं, फिलहाल नहीं देने हैं। और उसके बाद में राजकीय सेवा उपक्रम में कार्यरत होने पर नियोक्ता अधिकारी द्वारा जारी ये एनओसी ये भी आपको ले लेनी चाहिए यदि आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाते हैं तो। तो निष्कर्ष।